हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं बिकू, आपको स्वागत है Feelzoe में। आज हम बताने जा रहे हैं एक धमाकेदार फिल्म के बारे में और वो है K.G.F Chapter 2। Let's fold up the intro and start. तो इस मूवी की शुरुआत होती है आनंद से, जो कि केजीएफ की स्टोरी सुना रहे होते हैं, पर यहाँ उन्हें हॉस्पिटल में दिखाता है क्योंकि अब उनको हार्ट अटैक आ चुका होता है, इसलिए उनके बेटे विजेंद्र उनसे मिलने हॉस्पिटल आए होते हैं और केजीएफ की कहानी अभी तक कंप्लीट नहीं होती है, इसीलिए इस कहानी को सुनने के लिए हर कोई एक्साइटेड होते हैं और इसकी अधूरी कहानी विजेंद्र पूरी करते हैं और वे आनंद के ऑफिस में जाते हैं और काफी ढूंढने के बाद उन्हें kgf chapter 2 की कहानी मिल जाता है और विजेंद्र कहानी को पढ़ना शुरू करता है। फिर यहाँ पर सीन चेंज होता है और फ्लैशबैक को दिखाता है, जहाँ हमें दिखाता है कि गुरु पांड्यन, एंड्रू और राजेंद्र देसाई केजीएफ में पहुंचे होते हैं क्योंकि अब गरुड़ा मर चुका था और अब केजीएफ के साम्राज्य उसका छोटा भाई विराट ही संभालेगा। लेकिन तभी एंट्री होता है हमारे रॉकी भाई की और यहाँ अंदर सभी लोग मौजूद होते हैं और रॉकी सीधा गरुड़ा की कुर्सी पर जाकर बैठ जाता है और ये बताता है कि उसने विराट को भी मार दिया है। वो साथ में रीना को भी लेके आया होता है और ये, ये भी बताता है कि उसने रीना को एंटरटेनमेंट के लिए लाया है। पर यह सब बात सुनकर कमल भड़क जाता है और रॉकी को इंसल्ट करना शुरू कर देता है। पर यह बात को सुनकर रॉकी को गुस्सा आ जाता है और कमल को वहीं पर मार देता है और रॉकी के लोग बाकियों को भी मारने जाते हैं, लेकिन उसका बिजनेस आगे बढ़ने के लिए उसे छोड़ देते हैं। सीन चेंज होता है। यहाँ एक लड़का को दिखाया जाता है जिसका हाथ में एक गन होता है, पर इसका माँ इसका खिलाफ होता है और इन चीज से दूर रहने को कहती है। पर तभी फरमान कहता है कि 4 दिन पहले हम सब कैसे जी रहे थे और आज कैसे जी रहे हैं। रॉकी के कारण उन सब की जिंदगी बदल चुकी थी। एक्चुअल में केजीएफ के सारे लोग रॉकी को अपना खुदा मानते थे और यहाँ रीना को भी दिखाता है जो कि यहाँ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता है। अब रॉकी जेल में चला जाता है और वहाँ जाके बनराम से मिलता है जो कि केजीएफ के सिक्योरिटी उसका हाथ में था, पर ये पहले गरुड़ा का खास आदमी हुआ करता था। रॉकी उसको फिर से केजीएफ की सिक्योरिटी संभालने के लिए कहता है। पहले तो वो मना कर रहा था, पर फिर रॉकी उसे मना लेता है। रॉकी बनराम को लेकर केजीएफ आ जाता है, पर केजीएफ के लोग उसे यहाँ देखकर डर जाते हैं क्योंकि वे सोचे होते हैं कि रॉकी ने उसे मार दिया है। फिर बनराम के हाथ में एक गन दिया जाता है और निशाना लगाने को कहता है और बनराम गन से निशाना लगाकर कहता है कि उसे आउटपोस्ट 1 पर 300 लोग चाहिए और वो भी ट्रेन सिक्योरिटी के साथ। अब रॉकी के कहने पर वहाँ के लोगों को बनराम द्वारा ट्रेनिंग दिया जाता है और रॉकी को ये भी पता चल जाता है कि वहाँ सिर्फ एक माइन नहीं बल्कि 9 माइन है और वहाँ पर सिर्फ एक माइन ही खोली गई थी। और अब रॉकी बचे उन 8 माइन को भी खोल देता है और इन माइन खोलने के बाद यहाँ के मजदूर केजीएफ के फैक्ट्री में जाने डर रहे थे क्योंकि वे उन पल को भूले नहीं थे। लेकिन उसी समय वहाँ रॉकी आ जाता है और उस फैक्ट्री के अंदर चला जाता है, जिसे देखकर उनकी हिम्मत आ जाती है और वे भी चले जाते हैं। अब रॉकी के महल में कुछ बच्चे को दिखाता है जो रॉकी के नाम लेके शोर मचा रहे थे। ये सुनकर रीना उन बच्चों को चिल्लाती है। दरअसल रीना को ये बात पता नहीं थी कि रॉकी ने केजीएफ पर किया क्या है, इसलिए उन बच्चों ने रीना को रॉकी के बारे में बताते हैं। अब अगले सीन में फरमान को दिखाता है जो कि आउटपोस्ट 1 में सिक्योरिटी के लिए जा रहा होता है और ये सब वो अपनी माँ को दिखाता है। और इस तरफ राजेंद्र देसाई सेट्टी को कॉल करता है और केजीएफ।
के साम्राज्य रॉकी का है कहता है। अब केजीएफ में दिन रात माइनिंग चल रही होती है, मगर रॉकी को काम और बढ़ाने के लिए कहता है और वे सोने की कुछ बॉक्स मिला रहे होते हैं। तभी वहाँ अधीरा की तलवार गिर जाता है और वहाँ के सारे लोग डर जाते हैं, मानो जैसे वहाँ खुद अधीरा आया है। अब यहाँ बनरम कहता है कि जब सूर्यवर्धन केजीएफ का राजा था तो अधीरा ही केजीएफ का सिक्योरिटी को संभालता था। अगर गरुड़ा के समय अधीरा यहाँ होता तो तुमको रोक लेता, क्योंकि वो खुद ही एक फौज के बराबर था। सीन आउटपोस्ट वन की ओर दिखाता है। वहाँ अधीरा को आते देख फरमान उस ब्रिज पर आग लगा देता है ताकि वो आने ना पाए, लेकिन अधीरा उस आग की ब्रिज से ही आ जाता है और ब्रिज की रस्सी को पकड़कर अपने आदमियों को भी पार कर लेता है। फिर फरमान कहता है कि वो एक छोटा लड़का होके भी तुम लोगों को हिला दिया है, तो सोचो रॉकी क्या करेगा। अब दूसरी तरफ एंड्रयू राजेंद्र देसाई को अकेले ही मिलने बुलाता है और कहता है कि रॉकी को मार सकते हैं, इसके लिए रीना को बाहर लाना होगा। पर राजेंद्र देसाई कहता है कि रीना बाहर नहीं आएगी, लेकिन एंड्रयू कहता है अगर उसके बाप टीवी पर आ जाए तो उसे आना ही पड़ेगा। तभी एंड्रयू राजेंद्र देसाई को मार देता है और रीना अपने पापा की मौत की खबर सुनते ही तुरंत केजीएफ से निकल जाती है और रीना केजीएफ से बाहर चली गई। ये सुनते ही रॉकी उसे लेने चला जाता है, लेकिन रास्ते पर रीना को अधीरा के लोग पकड़ लेते हैं, क्योंकि अभी एंड्रयू भी अधीरा के साथ मिला होता है और तभी रॉकी भी रीना को बचाने वहां पहुंच जाता है। फिर वहां एक धमाकेदार फाइट होती है जहां रॉकी अधीरा के काफी लोगों को मार गिराता है, लेकिन उसी समय अधीरा दूर से ही रॉकी को फायर कर देता है और रॉकी यहाँ गिर जाता है, लेकिन अधीरा उसे छोड़ देता है ताकि रॉकी के चाहने वाले लोगों की आत्मविश्वास उड़ जाए। और अब रॉकी को केजीएफ वापस ले जाता है और उसकी ट्रीटमेंट किया जाता है। इस तरफ एंड्रयू और सेठी मिलकर बाहर रॉकी के सारे लोगों और बिजनेस पार्टनर को मारना शुरू कर देता है। इधर अधीरा केजीएफ के लोगों को बाहर आते ही मारना शुरू कर देता है। इसे रॉकी की खौफ और केजीएफ गिर जाता है और यहाँ रॉकी केजीएफ के सारे पैसे और रीना को लेकर वेकेशन के लिए निकल जाता है। इससे केजीएफ के लोगों को लगता है कि अब रॉकी भाग चुका है और कुछ लोगों को लगता है कि रॉकी वापस जरूर आएगा, पर असल में रॉकी वेकेशन के लिए नहीं बल्कि दुबई का एक डॉन इनायत खलील से सोने की बिजनेस करने और वहां से हथियार खरीदने गया था और वहां से लौटकर अधीरा के लोगों को मारना शुरू कर देता है, मगर अधीरा को ये कहकर छोड़ देता है कि दोबारा उससे पंगा ना ले। रॉकी के इस हमले से एंड्रयू और बाकी लोग भी डर जाते हैं। अब रॉकी और रीना वापस केजीएफ आ जाता है और उस आउटपोस्ट वन में अधीरा ने मारे तीन सौ लोगों को भी साथ ले आता है। फिर उसे फरमान की माँ के द्वारा दुआएं भी मिलती है और अब रॉकी सेट्टी को भी मार देता है। बस कुछ सालों में ही रॉकी केजीएफ को फिर से ठीक कर देता है और यहाँ हिंदुस्तान में नई पीएम आ जाता है और वो पीएम रमिका सेन होती है। रमिका सेन बहुत ईमानदार होती है, इसलिए माधवन जो पहले से ही केजीएफ की केस सोल्व करना चाहता था वो रमिका से जा मिलता है। पहले तो केजीएफ को देखने वाला गुरु पांड्यन था। असल में गुरु को रॉकी से मोटा रकम भी मिलता था, लेकिन इन दिनों कनेक्शन कुछ टूट चुका था। इसके कारण रॉकी के गोडाउन और वेयरहाउस में भी रेड पड़ती है। इससे रॉकी को काफी नुकसान झेलना पड़ता है। और एक दिन पुलिस ने रॉकी की वेयरहाउस में रेड किया था और बस एक गोल्ड बिस्किट मिला था, लेकिन रॉकी उस एक गोल्ड बिस्किट को लेने पुलिस स्टेशन पहुंच जाता है और बरीमा नाम के एक मशीन गन से सारे पुलिस स्टेशन को उड़ा देता है। इस कारण सरकार भी काफी सोच में आ जाती है, इसीलिए पीएम ने रॉकी को सीधा मारने की ऐलान कर देती है। और सरकार की ये बात सुनकर रॉकी अपना गोल्ड के धंधा कुछ दिन के लिए बंद कर देता है, जिससे इनायत खलील और एंड्रयू को दिक्कत हो जाती है। इसलिए एंड्रयू उस तरफ अधीरा के पास जाता है और रॉकी को मारना चाहता है। इस तरफ रॉकी पीएम के पास आता है और खुद ही सरेंडर करता है, लेकिन पीएम के बाकी मेंबर इस बात से इनकार कर देते हैं क्योंकि वे रॉकी से काफी मोटा इनकम लेते हैं और पीएम इसी बात से गुस्सा हो जाती है और सिस्टम के बाहर आकर रॉकी को खत्म करना चाहती है। और रॉकी केजीएफ पर वापस आ जाता है। केजीएफ वापस आने पर केजीएफ वापस आने पर उसे पता चलता है कि उसका गर्लफ्रेंड प्रेग्नेंट है और रॉकी बाप बनने वाला है। लेकिन उसी समय अधीरा अपने लोग से केजीएफ में हमला कर देता है और रीना की मौत हो जाती है। इस बात को लेकर रॉकी काफी गुस्सा हो जाता है और अधीरा के साथ एक धमाकेदार फाइट होता है और फाइनली रॉकी अधीरा को मार देता है। फिर रॉकी अपना चाचा को तीसरा रास्ता के बारे में पूछता है और वो एक गन लेकर पार्लियामेंट में चला जाता है और सीधा गुरु पांडियन को मार देता है, क्योंकि रॉकी को पता चल जाता है कि गुरु पांडियन ही हर जंग में एक दूसरे को लड़ाने वाला इंसान था। और अब रॉकी को ये भी पता चल जाता है कि सरकार उसे छोड़ने वाला नहीं है, इसलिए वो केजीएफ की सारे सोने लेकर इंडियन ओशन में चला जाता है और सरकार रॉकी की डेथ वारंट निकाल देता है। पीएम रॉकी को मारने के लिए इंडिया के सारे फोर्स को पावर दे देती है। अब इंडियन फोर्स केजीएफ में रहने वाले सारे लोगों को बाहर निकाल देता है और केजीएफ को एक बड़े मिसाइल से निशाना लगाता है और उस तरफ रॉकी के शिप को भी निशाना लगाया जाता है। फिर पीएम के ऑर्डर से केजीएफ और रॉकी के शिप को बड़े मिसाइल से उड़ा दिया जाता है और रॉकी अपने साथ केजीएफ और सारे सोने लेकर चला जाता है। रॉकी ने मूवी के स्टार्टिंग में माँ से जो वादा किया था वो पूरा करता है और यहीं पर मूवी की एंडिंग हो जाती है। मूवी की एक्सप्लेन अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब करें।